कि नमस्कार मैं गुप्तेशुट पंडे डीजीपी बिहार एक गलत फामी बहुत हो रही है लोगों को कि किसके बाद लॉकडाउन में छूट है नहीं मैं यही असपस्ट करने के लिए हांथ जोड़ करके प्राफना करता हूं बिहार की बारफ प्रोलामाम से कोई छूट नही है आम आदमी के लिए जैसे लॉकडाउन चल रहा था आम जंता के लिए वैसे ही एक लॉकडाउन तीन मई तक चलेगा आपने बड़ासयोग किया है बड़ा समर्थन दिया है बड़ा ही प्यार दिया है मेरा अम्रोद है कि तीन माई तक अपने घर में रहें सरकारी कारियाले खुल गए हैं तो कुछ लोग आएंगे जाएंगे आवसक सेवाओं से संबंधित लोग आएंगे जाएंगे आपात कालीन सर्विशेज से संबंधित लोग आएंगे जाएंगे कुछ काम में सरकार ने छूट दी है उस कामों संबंदित लोग आएंगे जाएंगे उनको रोड पर गाड़ी से मोटरसाइकल से चलते हुए देखकर यह न समझ लेना कि आप भी स्वतंत्र हैं कहीं निकल सकते हैं नहीं आम जनता के लिए अभी भी लॉकडाउन वैसे ही है जैसे था हा आपको बताने की जिर्तने भिहार में मझबूर होकर के लौपडाउन के उलंगन में एक डीस्पी इसतर के पता अधिकारी पर यह फायार करनेंस कर ना पढ़ा दिडियों और समय और लिए तीन तारीक तक बाहर घर से नहीं निकलना यह बिल्कुल से लोगों से कहना चाहता हूँ डाउन दी लाइन नीचे क्लियर करें कहीं कहीं पत्रकारों के साथ दुरुवयवर के सुचना आती है कहीं कहीं इनोसेंट लोग जो जरूरी काम से के शोशल डिस्टेंसिंग के नियमों का पालन करते हुए प्रिस्क्रिप सं लेकर धवा लेने जारा उनके साथ दुरोःद कि सूचनाया लेकिन एक भी ऐसे घटना होति है तो हमारी नाम Sponge होता है किसी पत्रकार पर हाथ न उठाएं, पत्रकार बंदों से भी अन्रोद करूंगा, कि हमारे पुलिस के लोग बहुत ही तनाव में जी रहे हैं, आनवस्यक उनसे न उल्जें, और जब भी निकलें, ग्रूप में न निकलें, अकेले अपना आई कार्ड लिकर के ही निकलें, और विनमरता से, सालिंता से वो पेस आएं, जब भी उनको पूछा जाएं, वो दिखाएं, तो उनके साथ ऐसा कुछ नहीं होना चाहिए, आम आदमी भी कोई परेसान न हो, निर्दोस पर किसी पर एलाठी नहीं चलाना है, पुलिस स्टेट नहीं है, वेलफेर स्टेट है, जो मनचले हैं, बदमास हैं जिद्धी हैं, अडियल हैं, गुंडे हैं, मवाली हैं, ऐसे लोगों के साथ जितनी आप सक्ति कर सकते हैं, आपको सक्ति करने की छूट है, लेकिन इस बात का बहुत अच्छे से बिचार करके कि किसके साथ कितना क्या करवाई करनी हो करें, ताकि कोई जनता में पुलिस के खिलाप गलत मेसेज नहीं जा, और जनता से भी मैं अंडोध करूंगा कि करोना वारियर्स जो हैं, चाहे स्वास से जुड़े हुए लोग हों, चाहे डॉक्टर हों या पुलिस हों, बहुत तनाव में वो काम कर रहे हैं, और आपकी से वा मजूटे हैं, उनके साथ कहीं कि किसी पुलिस कर्मी पर किसी डॉक्टर पर कोई पत्थर फेक दे कोई हमला कर दे, क्योंकि ऐसा जो भी करेगा, मैं पहले भी कह चुका हूं, उसके साथ बहुत ही सकती से कानूनी करवाई की जाएगी, उनको इसका प्रणाम भुगतना पड़ेगा, इस बात को मैं फिर द किसी तरह से दो समुदायों में नफर थेलाने की कोशिश कर रहे हैं, सैक्लों लोगों के ऐसी गिरफ ताड़ी हुई है, जो पोस्ट करता है उसको, तुरत दबोच लीजिए, मुकदमा कीजिए, कुंडा रेजिस्टर में उसका नाम चढ़ाईए, केस में चार सीट करिए, स्पीडी ट्रायल कराईए, ताकि वो जीवन में ऐसी गलती करने की हिमत न करें, एक बार ये हो गया, सरकारी नोकरी नहीं मिलेगी, चरीतर सत्यापन प्रणार पत्र नहीं मिलेगा, जीवन में बहुत ही संकट का सामना करना पड़ेगा, इसलिए मैं नौजवानों से अंद करना हमारा धर्म है, लेकिन पत्रकारता के नाम पर कुछ ऐसे लोग भी आ गये हैं, जो पॉर्टल खोल खोल करके और गलत अफाहें फैलाते हैं, कम हैं, लेकिन ऐसे लोग हैं, तो ऐसे लोगों के खिलाब भी कारवाई होगी, ये बात उनको ध्यान में रखना चाहिए, उ अगर मिडिया के चौते हस्तंब हैं, तो उनकी जिम्वारी है, कोई भी जिम्मेदार, पत्रकार, इस तरह की कोई गलत अफवाह नहीं फैला सकता, अपने चैनल के माध्यम से, लेकिन कुछ लोग हैं, तो ऐसे जो कुछ लोग हैं, उनको चिन्हित करें, और विचार करके उ इंदू मुसल्मान यहां हमेशा सदियों से एक साथ रहते आए हैं, प्रेम और सध्वावना और एक्टा के साथ, इसको बना कर रखना है, पुलिस का सहयोग किजिए, और पुलिस के लोग आप जनता का सहयोग करें, जो बिमार हैं, लाचार हैं, रोगी हैं, भूके हैं, न पुलिक से, जो कहना था, मैंने कह दिया, मैं तमाम पत्रकारों से भी अन्रोद करता हूँ, इस संकट के समय में हमारा सहयोग करें, मुझे आपका प्यार, मुझे आपका आश्रवात चाहिए, और आपके साथ, अगर आप जेनूइन आदमी हैं, किसी तरह कि कहीं कोई गलती होती है, आप हम को बताएं, हम उसका संग्यान लेंगे, आप समय को मेरा बहुत बहुत प्रणाव,